नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। लास्ट टाइम जहां खत्म किया था वहीं से शुरू कर रहे हैं। इस वीडियो में क्या-क्या देखेंगे, The Danes यानी डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में देखेंगे, साथ-साथ ये देखेंगे कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी बाकी यूरोपियन पावर्स यानी बाकी ईस्ट इंडिया कंपनी को हराने में कामयाब कैसे रही। बहुत सी ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, पोर्तुगीज आए थे, फ्रेंच आए थे, डच आए थे, डेनिश आए थे, सबको हरा दिया और English East India company political power और एक कॉमर्शियल पावर के फॉर्म में हमारे सामने आएगी। और फिर एंड में दोस्तों ये जो चैप्टर है advent of Europeans in India, इसकी एक ब्रीफ समरी देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो पर लाइक का बटन दबा दीजिए, हो सके तो इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पे शेयर कर दीजिए। साथ साथ ये जो किताब है स्पेक्ट्रम की a brief history of modern India by Rajiv Ahir, इसको खरीद लीजिए और मेरे साथ पढ़िए। बात करें डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की। देखिए डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई गई, एस्टैब्लिश हुई 1616 में और 1620 में थंजौर नाम की जगह है, बहुत फेमस जगह है दोस्तों, हिस्टोरिकली बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर है, चोलास का बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर है थंजौर। तो थंजौर के पास एक जगह है, इसका नाम है ट्रैंक्वेबार। आपके सामने किताब में दिख रहा होगा T R A N Q U E B A R. यहां पे एक फैक्ट्री बनाई डेन्स ने। तो डेनमार्क के राजा ने भी अपनी यहां पे एक कंपनी भेजी थी। ये थंजौर आपका ईस्टर्न कोस्ट पे। फिर आप देखोगे इनका एक सेटलमेंट कलकत्ता के पास सेरमपुर नाम की जगह है, इस सेरमपुर में भी सेटलमेंट था आपका डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। लेकिन ये एक्चुअली में फोर्टिफिकेशंस नहीं थे, ये फैक्ट्रीज थी, थोड़ा बहुत ट्रेड और कॉमर्शियल में इन्वॉल्व थी ये। कभी भी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं और कभी भी जो डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी है इसने बहुत ज्यादा टक्कर नहीं दी बाकी कंपनीज को। और बाद में आप देखोगे दोस्तों कि जो डेनिश फैक्ट्रीज हैं ये बेच देंगे ब्रिटिश गवर्नमेंट को 1845 में। जो मेन काम किया डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, वो अपनी मिशनरी एक्टिविटीज की वजह से जाने जाते थे, यानी क्रिश्चियन धर्म को फैलाने के काम में वो ज्यादा इंटरेस्टेड थे। उसके बाद थोड़ा बहुत कॉमर्स कर रहे थे। सबसे ज्यादा उनकी प्रायोरिटी भी क्या था, क्रिश्चियनिटी को फैलाना, फिर कॉमर्स। मिलिट्री और पॉलिटिकल पावर की तरफ तो वो गए ही नहीं। अब भैया बात करते हैं दोस्तों इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, और ये देखेंगे कि भैया इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बाकी यूरोपियन पावर्स को कैसे हराया। आप देखो दोस्तों कौन कौन सी यूरोपियन पावर्स थी इंडिया में, भाई पुर्तगाल थी, आप देखेंगे नीदरलैंड से भी आ रखे थे डच, फिर फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी थी, डेनमार्क से डेनिश आ रखे थे, और आप देखोगे इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। इस इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सारी ईस्ट इंडिया कंपनी को नाको चने चबवा दिए। कैसे चबवा दिए ये यहां पे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। जो इसका सबसे पहला कारण हमारे सामने है वो है the structure and the nature of trading companies.
ईस्ट इंडिया कंपनी की एक खास बात थी दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी का कोई भी राइवल नहीं था इंग्लैंड में। जो भी इनके राइवल्स बने वो राइवल्स आपके ईस्ट इंडिया कंपनी में मिला दिए गए। यानी कि एक अकेली ऐसी कंपनी थी दोस्तों जो कि इंग्लैंड की तरफ से इंडिया में आई थी ट्रेड करने के लिए। ओके, इसके एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आपके लंदन में बैठते थे, उनमें इलेक्शंस होते थे। उन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में ऑब्वियसली बात है दोस्तों शेयर होल्डर्स भी होते थे कंपनी के। तो देखिए कंपनी प्राइवेटली ओन्ड थी। ओके, उस प्राइवेटली ओन्ड कंपनी में सबने शेयर वगैरह खरीद रखे थे और जो इंपॉर्टेंट शेयर होल्डर्स होते थे या जिनका दबदबा होता था वो लोग अपने हिसाब से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में मेंबर्स को इलेक्ट करते थे और ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रेगुलरली मिलते थे और इस बात पे बातचीत करते थे कि कैसे एफिशिएंसी बढ़ाई जाए ईस्ट इंडिया कंपनी की। वहीं पे फ्रांस से जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी आई और पुर्तगाल से जो कंपनी आई, वो लोग बहुत हद तक उनकी जो ओनरशिप थी उनके स्टेट के हाथ में थी। यानी फ्रांस का जो मोनार्क था 60% ऑफ द ओनरशिप तो उसके हाथ में थी। पुर्तगाल के राजा का भी काफी जोर था। पुर्तगाल के जो वास्को डिगामा और बाद में जो गवर्नर्स आए हैं, काफी हद तक पुर्तगाल के राजा का काफी कंट्रोल चलता था। तो आप देखोगे कि एक फ्यूडल एलिमेंट था फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी में, पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी में। वहीं पे अगर आप बात करोगे ईस्ट इंडिया कंपनी की, तो ईस्ट इंडिया कंपनी बहुत ज्यादा ऑटोनॉमस थी, उसको आजादी थी अपने हिसाब से चीजें करने की। जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठ रहे थे ईस्ट इंडिया कंपनी के लंदन में, उनको यह पता था कि भाई फील्ड में काम करना कितना मुश्किल होता है, इसलिए वो ज्यादा फालतू का इंटरफेरेंस नहीं करते। तो वहीं पे फ्रेंच कंपनी की आप बात करोगे तो जो उसके राजा थे, वहां की जो लुई राजा थे, वो 60% शेयर्स थे उनके पास। तो अगर आप फ्रेंच कंपनी की बात करो तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की, तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की यह हाल थी कि जो राजा था लुई, जो मोनार्क था, उसके पास 60% ऑफ द ओनरशिप थी कंपनी की, और बाकी जो ओनरशिप थी दोस्तों वो शेयर होल्डर्स के पास थी। जो डायरेक्टर्स थे इस कंपनी के, उनको राजा नॉमिनेट करता था। तो 60% ओनरशिप आपके राजा के पास है, बाकी 40% में और शेयर होल्डर्स हैं। उन शेयर होल्डर्स में से किसी को एज अ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा राजा। ओके, उसके बाद दो हाई कमिश्नर्स को अपॉइंट करेगा राजा, और उन हाई कमिश्नर के डिसीजंस को एग्जीक्यूट करेंगे वो डायरेक्टर, वो डायरेक्टर जो कि शेयर होल्डर्स में से नॉमिनेट हुए हैं। कुछ समझने की जरूरत नहीं, आप बस इतना समझिए कि जो प्रेसिडेंटशिप फ्रांस में बैठ के फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को चला रही थी, उसको बहुत ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था दोस्तों इंडिया में क्या हो रहा था। इनफैक्ट वो ज्यादा वरीयता देते थे नॉर्थ अमेरिका में जो फ्रेंच कॉलोनीज थी उनको। दूसरी बात, जो शेयर होल्डर्स थे फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को, उनको फ्रेंच मोनार्च ने बोला कि मैं आपको गारंटेड रिटर्न दूंगा।
आप सोचो दोस्तों, आप किसी कंपनी के हेड हो, अगर आपको यह बोल दिया जाए कि भैया हम साल में आपको इतना पैसा तो देंगे ही देंगे, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा, इससे कम भी नहीं मिलेगा, तो आप बोलोगे कि भाई मेरा पैसा तो फिक्स हो गया ना, अब कंपनी सही से चल रही है नहीं चल रही है, मुझे उससे क्या लेना देना है। आपके ऊपर प्रेशर कब होगा? जब एक कंपनी में आप डायरेक्टर हो और आपके पास जो पैसा आएगा वो इस बात पे डिपेंडेंट होगा कि वो कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। तो परफॉर्मेंस के बेसिस पे अगर पैसा आएगा तो आप उस कंपनी के काम में इन्वॉल्व होगे, आप देखोगे कंपनी सही से चल रही है कि नहीं चल रही। लेकिन फ्रांस में जो लोग बैठे थे उनको मोनार्क ने बोला, राजा ने बोला, लुई फोर्टीन ने बोला कि भाई मैं तुमको गारंटीड डिविडेंड दूंगा, ओके। और एक तरीके से आप देखोगे एक स्टेट के डिपार्टमेंट की तरह, एक गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट की तरह ये फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी चल रही है। और सोचिए उस समय पे जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट थे आपके फ्रांस के, वो कितने करप्ट थे, तो ये फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे सही चल सकती थी? ये थी दोस्तों। तो भाई कोई ध्यान ही नहीं दिया जो फ्रांस में जो हेड बैठे थे उन्होंने यहां पे अपनी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को ठीक से चलाने के लिए, ओके। प्लस यहां पे जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के जो डायरेक्टर्स थे उनको रेगुलरली पॉलिटिक्स का सामना करना पड़ता था, उनको परमिशन लेनी पड़ती थी। आप देखिए सेकंड कर्नाटिक वॉर की शुरुआत में ही डुप्लेक्स को वापस बुला लिया गया, जबकि सेकंड कर्नाटिक वॉर में फ्रांस की जो कंपनी थी वो प्रॉपरली हारी नहीं थी, जीती भी थी और हारी भी थी। सेकंड कर्नाटिक वॉर क्या था दोस्तों, एक स्फीयर में फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी जीत, जीत गई और दूसरे स्फीयर में रॉबर्ट क्लाइव ने जब काउंटर अटैक किया तो ब्रिटेन जीत गया। तो एंड में आप कह सकते हैं कि इनडिसिसिव था आपका सेकंड कर्नाटिक वॉर। लेकिन आप देखोगे दोस्तों कि फ्रैंकोइस डुप्लेक्स को वापस बुलाना एक गलती थी फ्रांस की। क्यों बुलाया? क्योंकि उनकी अपनी पॉलिटिक्स थी, कंपनी कैसे काम कर रही है उससे उनको कोई मतलब था नहीं। आगे बात करेंगे Naval Superiority. दोस्तों इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की Naval Superiority अच्छी थी। अब मैंने आपको जब पहले पढ़ाया है तो मैंने आपको बताया था कि भाई पोर्तुगीज एक बहुत इंपॉर्टेंट नेवल पावर थी। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, पोर्तुगीज के पास सबसे जबरदस्त नेवी थी। शुरुआत में सबसे पहले इंडिया में कौन आए? पोर्तुगीज आए। पोर्तुगीज जब इंडिया में आए उसके बाद इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी यहां पे आई। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहां पे एंट्री मारेगी दोस्तों ना, वो जहांगीर के कोर्ट वोट में जाएगी, तो उस समय पे ही जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो कुछ समय में समझ जाएंगे कि ये जो पोर्तुगीज की ताकत है ना, ये इनकी नेवल ताकत है, इनके पास टेरिटरी में ज्यादा ताकत नहीं है। तो उस समय से ही जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स हैं वो अपनी नेवी को डेवलप करना शुरू करेंगे। फ्रांस ने ये चीज नहीं की दोस्तों, और वहीं पे आप देखेंगे कि फ्रांस ब्रिटेन से पीछे छूट गया। ओके, तो जो रॉयल नेवी थी ब्रिटेन की वो बहुत बड़ी थी, बहुत एडवांस हो चुकी थी। कुछ समय बाद तो वो पोर्तुगीज से भी बहुत ज्यादा एडवांस हो गई थी। फिर भाई स्पेनिश अर्माडा को भी हराया था, फ्रेंच को ट्रैफलगर पे हराया था, वो उनके यूरोपियन स्फीयर में भी बहुत सारे वॉर चल रहे थे। और बाद में आप देखेंगे भाई कि भाई पोर्तुगीज को भी हरा पाए नेवल वॉरफेयर में।
ओके, तो पोर्तुगीज से ही इस बात को इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने समझा था कि कितना जरूरी है एक एफिशिएंट, एक पावरफुल, एक टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड नेवी को मेंटेन करना, जो कि ब्रिटेन की नेवी ने किया। उसके बाद आते हैं दोस्तों इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है। क्या हुआ दोस्तों, इंग्लैंड में आप कह सकते हैं 1750 के लमसम, वैसे तेजी से तो ये 1760 से शुरू हुआ, 1750 से, और उस फैक्ट उससे थोड़ा पहले से ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन शुरू हुआ। क्या है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन? भाई स्टीम इंजन आ गए, पावर लूम आ गई, स्पिनिंग जेनी आ गई, एडवांस्ड मशीनरी आ गई, ऐसी मशीनरी जो कि दुनिया में कहीं और थी ही नहीं। आज की डेट में पूरी दुनिया इंडस्ट्रियलाइज हो रही है, लेकिन सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन उस समय पे शुरू हुआ इंग्लैंड का। इंग्लैंड के पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आई, उन्होंने अपने कोयले को निकाल के स्टीम इंजन से चीजों को करना शुरू किया, इंडस्ट्री चलनी शुरू हुई, तेजी से पावर लूम से बहुत तेजी से कपड़े बनाने शुरू किए। तो आप देखेंगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के चलते जो मशीनी ताकत है इंग्लैंड की वो बढ़ी, और उसकी वजह से जो इंग्लैंड की इकोनॉमिक पावर है वो बढ़ेगी। आप देखोगे कैसे इस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दम पे इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमारे उस टेक्सटाइल ट्रेड को बर्बाद कर दिया, जिस टेक्सटाइल ट्रेड की ग्रीड में ये इंग्लैंड और पोर्तुगीज ये सब इंडिया आए थे। इंडिया के कपड़े दुनिया भर में फेमस थे, यूरोप पे तरसते थे लोग इंडिया के कपड़ों के लिए, टेक्सटाइल के लिए। उन्हीं कपड़ों के ट्रेड के लिए ये ट्रेडर्स इंडिया में आए, और बाद में जब इंग्लैंड में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होगा, यही English East India company England की मिल्स में बने हुए कपड़ों को इंडिया के मार्केट में बेचने के लिए इंडिया की लोकल टेक्सटाइल इंडस्ट्री को तबाह कर देगा। तो एक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एक फैक्टर था जो कि फेवर में था आपके इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के। फिर बात करते हैं भाई मिलिट्री स्किल और डिसिप्लिन। देखिए मिलिट्री स्किल और डिसिप्लिन तो नो डाउट इनके जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे उनमें बहुत था। ब्रिटिश सोल्जर्स डिसिप्लिन थे, बहुत ट्रेन थे। जब वो इंडिया में आए उन्होंने इंडिया के लोगों को अपनी आर्मी में शामिल किया, उनको भी अच्छी तरीके से डिसिप्लिन किया, ट्रेन किया। जो ब्रिटिश कमांडर्स थे रॉबर्ट क्लाइव, स्ट्रिंजन, लॉरेंस, ये सब जबरदस्त स्ट्रेटेजिस्ट थे, दिमाग था इनके अंदर, मतलब इनकी जो स्ट्रेटेजिक थॉट था, इनकी जो मिलिट्री वॉरफेयर की जो समझ थी जबरदस्त थी। उसके बाद ब्रिटेन के पास टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स भी हो रहे थे, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया था, मिलिट्री उनके पास ज्यादा थी, जिसके चलते उन्होंने अपनी मिलिट्री को प्रॉपरली इक्विप किया गन्स के साथ, तोपों के साथ, इन सब चीजों के साथ। ठीक है, तो आप देखोगे दोस्तों कि एक छोटी सी इंग्लिश आर्मी बड़ी बड़ी हिंदुस्तान की फौजों को हरा देगी। ये तो बैटल ऑफ सेंट थोम में ही आपको देखने को मिला था फर्स्ट कर्नाटिक वॉर में, जहां पे मैंने आपको बताया था कि फ्रांस की एक छोटी सी आर्मी ने नवाब ऑफ कर्नाटिक की इतनी बड़ी आर्मी को हरा दिया। और बाद में ये इंग्लिश वाले भी बहुत बार करेंगे, इंग्लिश की छोटी छोटी सी आर्मियां इंडिया के राजाओं की बड़ी बड़ी आर्मियों को हराएगी, क्योंकि जो उनके सोल्जर्स थे बहुत ज्यादा डिसिप्लिन थे, जो उनकी आर्मी थी बहुत ज्यादा डिसिप्लिन थी, वेल मेंटेन थी, जो हथियार थे उनके पास वो बहुत ज्यादा क्वालिटी के थे। ओके, एक ट्रेंड लॉट लड़ रहा था ब्रिटिशर्स के लिए। फिर आगे बात करेंगे दोस्तों Stable Government की। देखिए ब्रिटेन में जो गवर्नमेंट बैठी थी ना दोस्तों ये सब चीजों को चलाने के लिए, वो भी स्टेबल थी।
तो इसका क्या मतलब है कि हमेशा से ही ब्रिटेन की गवर्नमेंट स्टेबल रही है? नहीं दोस्तों, एक वहाँ पे रेवोल्यूशन हुआ था जिसका नाम है ग्लोरियस रेवोल्यूशन ऑफ 1688। हुआ क्या दोस्तों, वहाँ पे जेम्स टू और सिक्स करके, James two and James seven जो रूलर थे आपके इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, आयरलैंड के, उनको रिप्लेस कर दिया उनकी डॉटर मैरी टू और उनके कुछ डच नेफ्यूज थे, फिर मैरी के हस्बैंड थे, इन सबने मतलब उनकी जो मोनार्की थी ना उसमें कुछ चेंजेस हुए इस ग्लोरियस रेवोल्यूशन ऑफ 1688 में। बट एक्चुअली ये जो ग्लोरियस रेवोल्यूशन था 1688 का, इसमें बहुत ज्यादा खून नहीं बहा, बहुत खतरनाक सिविल वॉर टाइप का नहीं हुआ जैसे नॉर्मली हो जाता है, जैसे अमेरिकन रेवोल्यूशन में आप देखोगे, फ्रेंच रेवोल्यूशन में देखोगे, सिविल वॉर टाइप का नहीं हुआ। ओके, तो ये बात है दोस्तों। फिर ज्यादातर केसेस में जो ब्रिटेन में गवर्नमेंट रही है ना, वहाँ पे जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन है वो काफी एफिशिएंट रहा है, स्टेबल रहा है, जो उनके मोनार्क्स हैं वो उनका रूल ठीक ठाक रहा है। वहीं पे अगर आप यूरोपियन नेशंस को देखेंगे, आप फ्रांस को देख लीजिए, फ्रांस में आपको फ्रेंच रेवोल्यूशन नजर आएगा दोस्तों, ठीक है भैया, जबरदस्त बवाल मचा फ्रांस में। फिर नेपोलियनिक वॉर्स होंगे, नेप-, नेपोलियन पूरे यूरोप में भैया वॉर लड़ेगा और उसका एक छोटा सा स्फीयर टीपू सुल्तान के फॉर्म में आपको नजर आएगा हमारे मैसूर में। हालाँकि टीपू सुल्तान ने मतलब डायरेक्ट मदद नहीं आई टीपू सुल्तान के पास नेपोलियन की तरफ से, बट हाँ नेपोलियन के मिनिस्टर और टीपू सुल्तान के बीच में एक मोड ऑफ कम्युनिकेशन ऑन था। तो आप देखोगे कि भैया फ्रांस में रेवोल्यूशन हुआ, फिर नेपोलियन ने जंग लड़ी, जिससे जो फ्रांस की कंडीशन थी ना, खासकर जो उसकी इकोनॉमी थी वो बहुत कमजोर हुई। एक समय पे नेपोलियन ने फ्रांस को बहुत स्ट्रांग बना दिया, बट बाद में आप देखोगे कि भैया नेपोलियन का जो फ्रांस था ना वो ब्रिटेन के सामने थोड़ा सा हार रहा था। उस समय पे दोस्तों पूरे यूरोप में बवाल मचा हुआ था, डच और स्पेन भी आपस में लड़ रहे थे, पुर्तगाल की भी हालत खराब थी, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने बैंक्रप्सी फाइल कर दी 1800 में कि भैया अब हम नहीं चल पाएँगे। तो बहुत सी ऐसी चीजें हो रही थी। ब्रिटेन में भी ये प्रॉब्लम हुई, ब्रिटेन ने भी ये जंगें लड़ी, लेकिन ब्रिटेन की जो गवर्नमेंट थी दोस्तों वो स्टेबल थी। वो ऐसी गवर्नमेंट नहीं थी, वो लुई 14, 15, 16 की तरह नहीं थी कि जबरदस्ती फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के काम में इंटरफियर करो। वो तो जो मोनार्की थी आपकी फ्रेंच की, वो तो काम में इंटरफेयर कर ही रही थी, लेकिन जो आपकी मोनार्की इंग्लैंड की थी, जो इंग्लैंड के एडमिनिस्ट्रेटर थे, उन्होंने कभी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के काम में ज्यादा इंटरफेरेंस नहीं करी। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। उसके आप देखोगे फ्रेंड्स, जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसने एक लिमिट से ज्यादा मिशनरी एक्टिविटीज को बढ़ावा नहीं दिया। आप देखोगे जब पुर्तगाल से आए दोस्तों यहाँ पे, जो पोर्तुगीज थे वो बहुत ज्यादा इंक्लाइंड थे भैया कन्वर्जन्स कराने के लिए, सबको क्रिश्चियन बनाने के लिए। वो क्रिश्चियनिटी को बहुत जील से देखते थे और शुरू में उन्होंने यहाँ पे मुस्लिमों को मारा आके और बाद में उन्होंने हिंदुओं को मारना शुरू कर दिया।
ये जो आपका ये जो था ना इनका पोर्तुगीज का ये था कि भैया सिर्फ क्रिश्चियन ही क्रिश्चियन से बाकी सबको मार देंगे, तो शुरुआत में मुस्लिम को मारा और बाद में हिंदुओं को मारा। ये चीज इंग्लैंड में नहीं थी। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पता था कि भाई अगर इंडिया में पॉलिटिकली राज करना है, ये राज यहाँ के लोगों को अपना सब्जेक्ट बनाए बिना, ये यहाँ के लोगों को अपना गुलाम बनाए बिना ये राज नहीं किया जा सकता। इसलिए कभी भी रिलीजन की तरफ बहुत ज्यादा जील, बहुत ज्यादा इमोशनल अटैचमेंट नहीं दिखाया इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, और इसीलिए वो इतने लंबे समय तक इंडिया में राज भी कर पाए। और फाइनली है यूज ऑफ डेप्ट मार्केट। अपनी इकोनॉमी को बहुत तरीके से समझा इंग्लैंड ने। देखिए क्या है भाई फ्रेंड्स, इंग्लैंड बहुत तेजी से डेवलप कर रहा था 1750 से लेके 1850 के बीच में, उसके बाद भी तेजी से डेवलप किया। 1750 से लेके 1850 के बीच में इंग्लैंड की इकोनॉमिक पावर, इंग्लैंड की इकोनॉमिक हालत, उनकी जो इकोनॉमी, इकोनॉमी थी वो बाकी यूरोपियन कंट्रीज से बहुत ज्यादा अच्छी थी, क्योंकि उन्होंने मॉडर्न मीन्स ऑफ इकोनॉमी को अपनाया था। तो एक बैंक ऑफ इंग्लैंड था उस समय पे, इंग्लैंड भी वॉर पे था बहुत सारी कंट्रीज के साथ यूरोप में। तो भाई बैंक ऑफ इंग्लैंड ने क्या बोला, बैंक ऑफ इंग्लैंड ने गवर्नमेंट डेप्ट को मनी मार्केट्स पे उतारा। उन्होंने बोला कि भाई गवर्नमेंट अपने बॉन्ड्स निकाल रही है, लोग इन बॉन्ड को खरीदें और इन बॉन्ड्स पे अच्छे रिटर्न मिलेंगे इन बॉन्ड ओनर्स को, अगर इंग्लैंड जीत जाता है अपने वॉर्स में बाकी यूरोपियन पावर्स के अगेंस्ट। तो लोगों को मोबिलाइज करके, अमीर लोगों को मोबिलाइज करके, एक अच्छा इकोनॉमिक सिस्टम बना के, प्रॉपर तरीके के गवर्नमेंट बॉन्ड्स को मार्केट में उतार कर अपनी इकोनॉमी को इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सही किया। इस पैसे का इस्तेमाल करके इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने वॉर लड़े, वॉर जीते और उसके बाद जो बॉन्ड होल्डर्स थे उनको अच्छा रिटर्न भी दिया। वहीं पे अगर आप फ्रांस को देख ले दोस्तों, तो फ्रांस में नेपोलियन बोनापार्टे का राज था। नेपोलियन जबरदस्त एडमिनिस्ट्रेटर था, बट इकोनॉमी के टर्म्स में नेपोलियन की जो पॉलिसीज थी वो फेल हो गई। ठीक है ना। एंड में आप देखोगे कि फ्रांस ऑलमोस्ट बैंक्रप्सी के एज पे पहुंच गया था 1820 आते आते दोस्तों। तो जो इकोनॉमी है, डेप्ट मार्केट से पैसा उठाना, लोगों से उधार पर पैसा उठाना और बाद में उनको अच्छे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे वापस करना, ये इंग्लैंड ने किया, ये फ्रांस नहीं कर पाया। ये बात बोली गई दोस्तों। तो ये रीजन था कि क्यों इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी बाकी यूरोपियन पावर्स को हराने में कामयाब रही। अब तक जो कुछ भी यहाँ पे लिखा है दोस्तों, उसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सही तरीके से आपको समझाया है। आप समझ सकते हैं ना ये डेप्ट क्या होता है। डेप्ट मतलब होता है दोस्तों उधार। किसी को आपने पैसा दिया, मान लीजिए सौ रुपए, और आपसे आपने उससे बोला कि भाई एक साल बाद दस परसेंट के ब्याज पे पैसा मैं तुमसे वापस ले लूंगा, तो एक सौ दस रुपए आपको एक साल बाद आपको एक सौ दस रुपए वापस मिल जाएगा अपने ब्याज के साथ। ये होता है डेप्ट। तो ये डेप्ट गवर्नमेंट बॉन्ड्स के फॉर्म में इंग्लैंड ने बांटा। गवर्नमेंट बॉन्ड छापे बैंक, बैंक ऑफ इंग्लैंड ने इन बॉन्ड्स को लोगों को बेचा, लोगों ने पैसे दिए इन बैंक को, ये पैसे इंग्लिश एडमिनिस्ट्रेशन के पास आए और इन पैसों का इस्तेमाल करके इंग्लिश एडमिनिस्ट्रेशन ने अपनी जंगें लड़ी और जंगें जीती।
तो आप देखोगे कि इनके अपोनेंट्स जिनके पास पैसा खत्म हो रहा था, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की इकोनॉमी ज्यादा बेटर थी। अब यहाँ पे हम समरी पे आ जाते हैं दोस्तों, शुरुआत से देखते हैं हमने क्या-क्या पढ़ा है। राइट फ्रॉम फिफ्टीन सेंचुरी एक सी रूट की शुरुआत की, एक सी रूट को ढूंढा किसने? पोर्तुगीज ने। पोर्तुगीज ने बोला कि हम इंडिया में एक सी रूट ढूंढेंगे। सी रूट ढूँढने से पहले यूरोप में खलबली मच रही थी, रेनेसा की फीलिंग आ रही थी यूरोप में, और इस रेनेसा की फीलिंग ने क्या बोला कि भाई और ये इकोनॉमिक एवेन्यूज को ढूंढिए और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज को ढूंढिए। फिर वहाँ की इकोनॉमी ग्रो कर रही थी, प्रॉस्पेरिटी हो रही थी, मीट प्रोडक्शन अच्छा हो रहा था, तो मीट को प्रिजर्व करने के लिए स्पाइसेस चाहिए थे, खाना पकाने के लिए स्पाइसेस चाहिए थे। ये स्पाइसेस कहाँ मिलेंगे? तो सबको पता है कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न कोर्ट पे स्पाइस ट्रेड चलता है। तो पहले वो trade Indian, Chinese, Arab, South Asian merchants करते थे, फिर पुर्तगाल वाले पहुँचेंगे और उस ट्रेड को मोनोपोलाइज करने की कोशिश करेंगे। तो इन सब चीजों के चलते ये बात बनी कि भाई यूरोप से जो ट्रेड है इंडिया का और इंडियन सब कॉन्टिनेंट का और साउथ एशिया का वो बढ़ना चाहिए। वहीं पे एक और प्रॉब्लम हो जाएगा, कॉन्स्टेंटिनोपल को कैप्चर कर लेंगे ओटोमन टर्क्स चौदह सौ तिरपन में, सीरिया इजिप्ट पे भी कब्जा कर लेंगे ओटोमन टर्क्स। तो एक भावना उठेगी यूरोप की क्रिश्चियनिटी के बीच में, और ये जो ओटोमन अंपायर था इसके इस्लाम की भावना के बीच में क्रिश्चियनिटी वर्सेस इस्लाम का जन्म होगा। जो सुएज कैनाल की एक्सेस थी, जो रेड सी की एक्सेस थी क्रिश्चियंस को, यूरोपियंस को, वो टूट जाएगी और उसको तोड़ने के लिए वास्को डिगामा एक वॉयज लेगा। वो उससे पहले स्पेन और पुर्तगाल से बोला जाएगा कि भाई आप वॉयजेस लीजिए। तो स्पेन आप देखोगे जाएगा वेस्ट की तरफ, वो जाएगा नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका की तरफ, और पुर्तगाल जाएगा ईस्ट की तरफ। स्पेन और पुर्तगाल को पैसा और आदमी प्रोवाइड करेंगे नॉर्थ यूरोपियंस, और शिप्स की टेक्निकल नॉलेज प्रोवाइड करेंगे जेनुइज। ये जो जेनुइज हैं ये एक्चुअली इटालियंस हैं, इटली का एक पार्ट है ये जेनोवा, वहाँ के लोग हैं। ओके, और फिर सबसे पहले पोर्तुगीज का ये वास्को डिगामा रास्ता ढूंढ के पहुँच जाएगा इंडिया, और इसके बाद पोर्तुगीज के बाद इंग्लिश भी आएँगे, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी आएगी, फ्रांस भी आएँगे। सबसे पहले भैया पहुँचेंगे पोर्तुगीज और सबसे एंड में पहुँचेंगे फ्रेंच वाले। तो सबसे पहले कौन पहुँचा इंडिया? पोर्तुगीज। फिर पहुँची डच ईस्ट इंडिया कंपनी, फिर पहुँची इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, फिर पहुँची डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी और फिर पहुँची फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। अगर इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को किसी ने तगड़ी टक्कर दी है इंडिया में तो वो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी में थोड़ी बहुत टक्कर दी इंग्लिश को। डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी कुछ खास कर नहीं पाई, डेन्स कुछ खास नहीं कर पाए। फिर देखते हैं वास्को डिगामा एक सूरू ढूंढेगा इंडिया के लिए 1498 में। फिर 1502 में वास्को डिगामा वापस आएगा और इंडिया में आके कैलिकट, कोचीन और कन्नौर नाम की जगह पे फैक्ट्रीज लगाएगा पोर्तुगीज की। पहली बार जब चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा इंडिया पहुँचा और उसके बाद जब वो वापस पहुँचा, उस ट्रेड से उसने पता नहीं कितने गुना प्रॉफिट कमाया। फिर उसके बाद वास्को डिगामा के बाद आएँगे Francisco de Almeida. Francisco de Almeida का राज होगा 1505 से लेके 1509 तक।
ठीक है, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा लेके आएंगे ब्लू वाटर पॉलिसी। क्या होती है ये blue water policy? Blue water policy को यहां पे बोला गया है कार्टेज सिस्टम। मैंने आपको समझाया भी, फिर से समझाता हूं। इसमें क्या होता है ब्लू वाटर पॉलिसी में कि फ्रांसिस्को डी अल्मेडा ने बोला हमें टेरिटोरियल पावर बनने की जरूरत नहीं है। क्या करेंगे टेरिटोरियल पावर बनके? हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए कि हम पानी पे कंट्रोल करके रखें। अगर समुंदर पे हमारा कंट्रोल है तो टेरिटरी पे कंट्रोल करने की जरूरत ही नहीं। समुंदर पे कंट्रोल है तो हम जो लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन है उनको काट सकते हैं और ट्रेड में हम लोग अपना जो ड्यूटी है टैक्स लगा के पैसा कमा लेंगे। तो टेरिटोरियल पावर बनने की जरूरत नहीं, पानी पे कंट्रोल रखो। जो मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन है थ्रू वाटर, थ्रू ओशंस, उनको काट देंगे अगर जरूरत पड़ेगी तो। ये पॉलिसी थी आपकी फ्रांसिस्को डी अल्मेडा की। इनिशियली में, शुरुआत में पॉलिसी सक्सेसफुल हुई, बाद में थोड़ी फेल होने लगी। क्योंकि ब्रिटेन जब आए तो ब्रिटेन ने अपनी नेवल पावर को भी बढ़ाया और अपनी टेरिटोरियल पावर को भी बढ़ाया और वो पोर्तुगीज को हराने में कामयाब रहे। अब आप देखोगे फ्रांसिस्को डी अल्मेडा के बाद आएंगे अल्फांसो डी अल्बुकर्क। सब बता चुका हूं दोस्तों, यहां पे बस एक रिवीजन चल रहा है। ये आपका रिवीजन किताब में भी है, वहां से भी पढ़ सकते हैं। 1509 से 1515 अल, अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने क्या किया? ये बोला जाता है कि he was the real founder of Portuguese power in India. Portuguese साम्राज्य को इंडिया में स्थापित करने का श्रेय जाता है किसको? अल्फांसो डी अल्बुकर्क को। अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने गोवा को कैप्चर किया बीजापुर की सल्तनत से, वहां पे मुस्लिमों को काटना शुरू कर दिया। फिर श्री कृष्ण देव राया जो कि विजयनगर के रूलर थे, 1510 में उनसे भटकल नाम की जगह छीन ली। ओके, फिर क्रिश्चियनिटी को फैलाने के लिए अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने क्या बोला पोर्तुगीज से कि भैया जो इंडिया की लोकल लेडीज है उनके साथ शादी करना शुरू करिए, तो उनके साथ शादी करेंगे तो वो लेडीज भी क्रिश्चियन बन जाएंगी, जो बच्चे होंगे वो भी आगे क्रिश्चियन होंगे, ये भी बोला गया। और एक चीज बस अच्छी की अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने कि गोवा और उसके आसपास के इलाकों में जहां पे इसका कंट्रोल था वहां पे सती प्रथा को बैन कर दिया गया। सती प्रथा आप सबको पता है, अलग से बताने की जरूरत नहीं है। फिर बाद में देखते हैं भैया पंद्रह से लेके 1538 तक राज रहा किसका? एक और पर्सन था नीनो डा सुन्हा। इस नीनो डा सुन्हा का रोल भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसने कैपिटल को शिफ्ट किया कोचीन से गोवा। ओके, वैसे तो गोवा अल्फांसो डी अल्बुकर्क के समय पे भी इंपॉर्टेंट था, बट कैपिटल शिफ्ट हुई कोचीन टू गोवा किसके समय पे? नीनो डा सुन्हा के टाइम पे। नीनो डा सुन्हा के टाइम पे दीव नाम की जो जगह है और बसीन नाम की जगह है वो पोर्तुगीज के कंट्रोल में आई। ओके, और ये दीव और बसीन पहले किसके अंडर में था? बहादुर शाह। ये बहादुर शाह दोस्तों, इसकी अपनी एक कहानी है। बहादुर शाह एक अच्छा रूलर था, एक एफिशिएंट रूलर था, गुजरात के इलाके में इसका राज था। इसकी कह सकते हैं एक दो लड़ाइयां हुमायूं से भी हुई थी। हुमायूं जो कि मुगल एम्परर था, तो हुमायूं ने पहले इसकी कुछ टेरिटरीज छीनी, बाद में बहादुर शाह ने उन टेरिटरीज को वापस ले लिया। बहादुर शाह की दीव और बसीन टेरिटरी पे पोर्तुगीज ने कब्जा किया। बाद में बहादुर शाह को नी, नीनो डा सुन्हा ने बोला कि आइए आप हमसे हमारे शिप पे आके मिलिए, तो बहादुर शाह को लगा कि भाई ये तो फ्रेंडली इनविटेशन है, बहादुर शाह चले गए और शिप से जब लौट रहे थे तो फिर पोर्तुगीज ने अटैक करवा के बहादुर शाह को मरवा दिया और इसकी बॉडी को काट के अरेबियन सी में फेंक दिया। अब विकिपीडिया में तो यह भी लिखा हुआ है कि भाई बहादुर शाह को जो मारा गया था ना दोस्तों, वो इसलिए मारा गया था क्योंकि पोर्तुगीज को यह पता चल गया था कि बहादुर शाह साउथ में कुछ रजवाड़े हैं, कुछ किंगडम्स हैं जिनके साथ मिलकर पोर्तुगीज पे अटैक करने का प्लान कर रहा है। तो ये पोर्तुगीज वायसराय को पता चल गया और पोर्तुगीज वायसराय ने बहादुर शाह को मरवा दिया। अब एग्जैक्टली क्या वजह थी उस समय पे बहादुर शाह को मरवाने की, किसी को भी नहीं पता, but he was an efficient ruler. और यहां पे आप देखेंगे धोखे से पोर्तुगीज ने बहादुर शाह को मार दिया। ओके, ये भी बात है। फिर अगर आप बात करो दोस्तों कि पोर्तुगीज ताकत इंडिया में कम क्यों हुई, सबसे पहली बात तो है दोस्तों कि इजिप्ट, पर्शिया, नॉर्थ इंडिया, यहां पे पोर्तुगीज के आप कह सकते हैं कि कॉम्पिटिटर्स आ रहे थे। देखिए ये जो पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ये जो पोर्तुगीज थे ये इंडिया में एक्टिव थे, इंडिया के साथ साथ और भी जगहों पे एक्टिव थे दोस्तों। ये अफ्रीका के ईस्टर्न एज पे एक्टिव थे, ये साउथ एशिया में एक्टिव थे। अब इजिप्ट की, पर्शिया की डायनेस्टीज बढ़ने लगी, तो वो जो अफ्रीका का ईस्टर्न एज है वहां पे जो पोर्तुगीज कॉलोनी थी वहां के पोर्तुगीज से लड़ने लगी। फिर नॉर्थ इंडिया में भी कुछ बड़े-बड़े राजा उठने लगे, मराठास भी आ गए, ये मराठा पोर्तुगीज से लड़ने लगे। तो अब आप देखोगे कि पोर्तुगीज की बहुत सारे लोगों से बवाल और लड़ाइयां शुरू हो गई, जिससे पोर्तुगीज की ताकत कम हुई। दूसरी बात यह थी कि पोर्तुगीज की जो प्रैक्टिस थी ना इंक्विजिशन की, ये प्रैक्टिस गंदी थी। इंक्विजिशन का मतलब क्या है दोस्तों? जो क्रिश्चियन है वही सही है, बाकी को मार दो। तो आप देखोगे कि शुरुआत में जब पोर्तुगीज इंडिया में घुसेंगे तो केवल मुस्लिम्स को मारेंगे, और जब वो इंक्विजिशन की पॉलिसी को पूरी तरीके से परस्यू करेंगे तो वो मुस्लिम्स के साथ साथ हिंदुओं को भी मारना शुरू कर देंगे। और जब ये चीजें इंडिया में होने लगी तो सब लोग ये पोर्तुगीज से कुछ ज्यादा डरने लगे। उनको लगा कि भैया ये तो सीधे सीधे रिलीजन के बेसिस पे मार रहा है हमको, तो अपने आप को बचाना है, तो इसीलिए पोर्तुगीज से लोग चढ़ने लगे। फिर आप देखेंगे कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी और डच ईस्ट इंडिया कंपनी भी अच्छी खासी अपनी पकड़ बना चुकी थी इंडिया के अंदर। तो ऑब्वियसली बात है इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी कंपटीशन दे रही थी पोर्तुगीज को, डच ईस्ट इंडिया कंपनी भी कंपटीशन दे रही थी पोर्तुगीज को। और साथ साथ पोर्तुगीज की जो लीडरशिप थी, जो इनके सर्वेंट्स थे, जो इनके बॉसेस थे, जो इनके मतलब जो कंपनी के, जो पोर्तुगीज के यहां से जो लोग आए थे इंडिया में काम करने के लिए, काफी करप्शन था उनके बीच में, सेल्फिशनेस थी, ग्रीड थी। वो अपनी लीडरशिप से छुपा के नीचे की तरफ प्राइवेट ट्रेड प्रैक्टिसेस कर रहे थे, अपना ही पैसा कमाने में लगे थे, मतलब वो अपनी जेबें भर रहे थे और पोर्तुगीज एडमिनिस्ट्रेशन सही चल रहा है नहीं चल रहा है इससे उनको कोई मतलब नहीं था। प्लस खास बात दोस्तों ये भी थी पोर्तुगीज में जो सरकार बैठी थी, जो गवर्नमेंट बैठी थी, उस गवर्नमेंट का ध्यान एक समय पे वेस्ट की तरफ जाने लगा। जब ब्राजील की डिस्कवरी करी स्पेनिश ने, तो उसके बाद ब्राजील में एक नई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी नजर आई पोर्तुगीज के रूलर्स को, तो उन्होंने बहुत सारे रिसोर्सेज को ब्राजील की तरफ डाइवर्ट कर दिया, जिसकी वजह से जो पोर्तुगीज कॉलोनीज थी India में उनको उतना सपोर्ट नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से पोर्तुगीज कमजोर पड़ गए। तो ये कुछ पॉइंट आपको बताएं। फिर बात करते हैं डच ईस्ट India कंपनी की। दोस्तों डच ईस्ट India कंपनी के बारे में आप देखोगे, इनका जो नाम था United East India Company of Netherlands, बड़ा अजीब सा नाम लिखा है किताब में, आप पढ़ सकते हैं, वेरह गिटगे ऊस्ट इंडिस्चे कैंपेग्न। ये भैया मार्च 1602 में बनी थी ये डच कंपनी। मार्च 1602 में डच पार्लियामेंट ने इसको बनाया था। इसका भी ताकत दी गई थी कि भैया आप फोर्ट्स बना सकते हैं, ट्रीटी कर सकते हैं, वॉर कर सकते हैं। डच की बहुत सी फैक्ट्रीज हैं India में, तो मसूलीपट्टनम 1605, पुलिकट, सूरत, बिमलीपट्टम, करिकल, चिंसुरा, कासिम बाजार बंगाल में, बरानगौर, पटना, बालासोर, नागपट्टनम 1658, कोचीन 1663। आप देख सकते हैं किताब में दोस्तों लिखा हुआ है। एक बात बता दूं आपको, ये सब याद करना जरूरी नहीं है, पढ़ लीजिए बस, ठीक है, आपके पास एक आइडिया होना चाहिए। ओके, फिर आप देखोगे कि जब डच की पावर बढ़ेगी तो डच की और ये जो डच ईस्ट India कंपनी थी और जो इंग्लिश ईस्ट India कंपनी थी, इनके बीच में लड़ाई होगी, तो एंग्लो डच राइवलरी होगी, जिसमें डच को पूरी तरीके से डोमिनेट करेंगे इंग्लैंड वाले India में। ओके दोस्तों, और फिर आप देखोगे कि डच अपना ज्यादा ध्यान साउथ एशिया की तरफ यानी मलय आर्किपेलागो की तरफ डालेंगे और India में वो धीरे धीरे India से बाहर निकल जाएंगे। तो India चला जाएगा इंग्लैंड के पास और जो मलय आर्किपेलागो का इलाका है इस पे कंट्रोल हो जाएगा डच का। और फाइनली बैटल ऑफ बिदारा में आप देखोगे 1759 में जो डच है वो कि वो इन अंग्रेजों से हार जाएंगे। ओके, फिर आते हैं भाई इंग्लिश ईस्ट India कंपनी पे। दोस्तों इंग्लिश ईस्ट India कंपनी का क्या देखते हैं भाई, इंग्लैंड में एक खुशनुमा माहौल था। 31 दिसंबर 1600 को इंग्लिश ईस्ट India कंपनी बनी। इस इंग्लिश ईस्ट India कंपनी को बनाने के लिए चार्टर इशू किया क्वीन एलिजाबेथ वन ने। पहले 15 साल की मोनोपोली दी गई और बाद में इस मोनोपोली को अनलिमिटेड टाइम के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। ये सब मैंने आपको पहले बता दिया था कि 1609 में Dutch sorry English East India Company की मोनोपोली को अनलिमिटेड टाइम के लिए आगे बढ़ा दिया गया। फिर आप देखेंगे जैसे जैसे ये इंग्लिश ईस्ट India कंपनी की जो सर्वेंट्स India में आएंगे, पहले जहांगीर के कोर्ट में जाएंगे, तो जहांगीर के कोर्ट में पहले तो पोर्तुगीज इंटरफेरेंस करेंगे कि भाई इनको मुगल एम्परर के साथ कोई प्रॉपर ट्रेड डील साइन नहीं होने देंगे। फिर एक कैप्टन थॉमस बेस्ट हैं, वो कैप्टन थॉमस बेस्ट पोर्तुगीज को हरा देंगे 1612 में। ओके, फिर इंग्लिश अपनी पहली फैक्ट्री सेटल करेंगे सूरत में, जो कि पोर्तुगीज नहीं चाहते थे, बट फाइनली इंग्लिश ने अपनी फैक्ट्री सेटअप कर ली सूरत में। फिर सर थॉमस रो हैं, वो सर थॉमस रो जहांगीर के साथ अच्छे रिलेशंस बना के आगरा, अहमदाबाद, ब्रोच में भी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्रीज को सेटल करने की परमिशन ले लेंगे। फिर आप बाद में देखोगे कि भैया इंग्लैंड के राजा की और पोर्तुगीज की प्रिंसेस की शादी हो जाएगी, जिसके बदले में जो पुर्तगाल वाले हैं वो दहेज में, डाउरी में दे देंगे बॉम्बे का आइलैंड। सोचिए पूरा पूरा आइलैंड ही डायरो में दे दिया, वो भी बॉम्बे जैसा आइलैंड। तो भैया बॉम्बे चला गया किसके पास दोस्तों? वो चला गया आपका इंग्लैंड के राजा के पास। इंग्लैंड के राजा ने ये बॉम्बे नाम की जो जगह थी वो दे दी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी से बोला कि तुमको जो करना है इस इलाके पर करो, मुझे 10 पाउंड का एनुअल रेंट दे दो। 10 पाउंड आज की डेट में लमसम 900 से 1000 रुपए होते हैं। तो इसके अगेंस्ट में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ताकत मिल गई कि वो कुछ भी कर सकते थे आपका। कहां पे? बॉम्बे में। फिर पहले जो इंग्लैंड की जो ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेडिंग हो रही थी वो हो रही थी मसूलीपट्टनम से। मसूलीपट्टनम से जो सेंटर था ब्रिटिश हेडक्वार्टर्स का वो शिफ्ट हो गया मद्रास में फोर्ट सेंट जॉर्ज में। तो अब फोर्ट सेंट जॉर्ज में शिफ्ट हो गया इनका centre. Fort Saint George English को कब मिला था? वो मिला था इंग्लिश को 1639 में। फिर आप देखोगे कलकत्ता की सिटी को डेवलप किया इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, तो सुतनती, गोविंदपुर और कलिकत्ता तीन शहरों को मिला के कलकत्ता शहर बनाया गया। वो कलकत्ता शहर एक्सपेंड होता गया, एक्सपेंड होता गया और प्रेजेंट डे फॉर्म में आज आपको नजर आ रहा है। इसको मैंने जब पहले पढ़ाया था आपको बताया है दोस्तों। ओके, फिर यहां पे एक सेटलमेंट बनाया गया, उसको फोर्टिफाई किया गया, उस फोर्ट का नाम रखा गया फोर्ट विलियम, और फिर बाद में ये ब्रिटिश पावर का सेंटर बन जाएगा। फिर फर्रुखसियर के फरमान के बारे में बताया तो दोस्तों 1717 में फर्रुखसियर ने फरमान इशू किया और इस फरमान को बोला जाता है Magna Carta of East India Company. और यहां पे ईस्ट इंडिया कंपनी को प्रिविलेजेस मिल गए बंगाल, गुजरात और हैदराबाद में बिना ड्यूटी पे किए, बिना कस्टम ड्यूटी पे किए ट्रेड करने के। और ये प्रिविलेजेस केवल ईस्ट इंडिया कंपनी को ही नहीं मिले, ईस्ट इंडिया कंपनी के सर्वेंट्स को भी मिल गए। और ईस्ट इंडिया कंपनी के सर्वेंट्स हर छोटे मोटे चुन्नू मुन्नू को ये प्रिविलेजेस बांट रहे थे, बेच रहे थे। तो मतलब अपनी सोवरेनिटी ही दे दी फर्रुखसियर ने इनको। फिर आप देखोगे दोस्तों कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहां पे काम कर रही थी तो इंग्लैंड में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट आवाजें उठ रही थी। इंग्लैंड में जो बाकी कंपनीज थी, बाकी लोग थे, जो इन्फ्लुएंशियल लोग थे, वो बोल रहे थे हम अपनी कंपनी बनाएंगे और हम भी जाके ट्रेड करेंगे, अकेले ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे प्रॉफिट कमा रही है। तो पहले कॉर्टीन एसोसिएशन नाम की एक कॉर्टीन एसोसिएशन था, उसने मतलब आप ये कह सकते हैं 1635 में एक राइवल कंपनी थी कॉर्टीन एसोसिएशन नाम की, इसको बाद में आसादा कंपनी कहा गया। इसको सर विलियम कॉर्टीन ने बनाया था, इसको भी लाइसेंस मिला इंडिया में ट्रेड करने का। बाद में ये ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ मिल गई। एंड में जो मिल के ईस्ट इंडिया कंपनी बनी उसका नाम था United Company of Merchants of England trading to the East Indies.
ओके, तो ये था दोस्तों इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में। और फाइनली देखते हैं आपका फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में। सब कुछ तो आपको बता रखा, बस एक यहाँ पर रिवीजन हो रहा है। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी में भैया लुई फोर्टीन पागल राजा, खैर लुई फोर्टीन को तो मैं फिर भी बोलूँगा ठीक ठाक राजा था, लुई सिक्सटीन एकदम पागल था, ठीक है ना, याद है ना लुई सिक्सटीन जिसने काउंट डी लैली, जिसने फ्रांस के लिए लड़ाई की इंडिया में, उसी की गर्दन उड़ा दी। तो यहाँ पे देखेंगे 1664 में कॉलबर्ट लुई फोर्टीन का मिनिस्टर था, उसने बोला भैया कंपनी बनाते हैं, तो कैंपेग्ने डेस इंडेस ओरिएंटलस बनी। आप देखेंगे फ्रेंच का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर था इंडिया में जिसका नाम था पौंडीचेरी। पौंडीचेरी को ग्रांट किया था किसे? फ्रैंकोइस मार्टिन को। फ्रैंकोइस मार्टिन मसूलीपट्टनम की फैक्ट्री का डायरेक्टर था। यह ग्रांट किसने दिया था? शेर खान लोडी नाम के रूलर ने, जो कि 1673 में वलीकोंडापुरम का गवर्नर था। बाद में आप देखोगे कि जो पौंडीचेरी है ये 1954 में इंडिया से मिलेगा और फ्रांस से बोला जाएगा टाटा बाय बाय, इंडिया से निकलो। भैया एंग्लो फ्रेंच राइवलरी बहुत फेमस है, first Carnatic war, second Carnatic war, third Carnatic war, तीनों आपको समझा चुका हूं दोस्तों, यहां पर रिपीट करने की जरूरत नहीं है। तो यह पूरा एक्सप्लेनेशन था दोस्तों। अगला हम शुरू करेंगे चैप्टर 4 जो कि है India on the eve of British conquest. I hope videos आपको समझ में आ रही हैं, मजा आ रहा है दोस्तों। नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आपको वीडियोस कैसी लग रही है। देखिए कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों, जितने ज्यादा कमेंट आते हैं बहुत अच्छा लगता है। प्लस शेयर भी कर दीजिए। Thank you for watching, have a great day.